स्वाति मालीवाल हमारे साथ सीधा जुड़ चुकी हैं, दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष हैं स्वाति माल, माही, मालीवाल जी। स्वागत आपका Hindi Khabar में मैम। लेकिन स्वागत सत्कार का समय नहीं, क्योंकि एक बिटिया को इस तरह से मौत के घाट उतार दिया जाता है एक दरिंदे के द्वारा, जिसको कोई भी उस तस्वीरों को देखे जिस वो उसका ही कलेजा कांप उठे।
जी बिल्कुल, 16 साल की लड़की थी, उसको उस आदमी ने 40 से ज्यादा बार चाकू से गोदा और उसके बाद उसको सर पे ईंट मार मार के पूरी तरीके से मार डाला।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब कितना बेरहम हरकत है और कितना ज्यादा दर्द उस लड़की ने सहा है। मेरे हिसाब से मैं इतने सालों से दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष हूँ, ये एक ऐसा केस है जिसने सच में मुझे बहुत ज्यादा चौंकाया, डराया और बहुत शर्मिंदा करा कि हम किस तरीके की दिल्ली में रहते हैं।
जी। हम्म।
एक तरफ तो दिल्ली बहुत ही ज्यादा सुरक्षित है महिलाओं और बच्चियों के लिए, और ये हम सब जानते हैं और बहुत अच्छे से जानते हैं, और दूसरी तरफ कितनी असंवेदनशील होती जा रही है।
हम्म। हम्म।
वो सड़क पे जिस ये आदमी ये मार रहा था उस लड़की को, इस घटना को अंजाम दे रहा था, रात में साढ़े नौ बजे थे और वहां पे बहुत सारी महिलाएं और पुरुष चल रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ लोगों ने तो पलट के देखने तक की जहमत नहीं उठाई और कुछ लोगों ने बस देखा और आगे अपनी जिंदगी की ओर चलते चले गए।
हम्म। हम्म।
तो ये किस तरीके के लोग हैं?
हम्म।
कैसे रात में इनको नींद आई होगी?
हम्म।
क्या इन्हें ये नहीं लगा उस समय कि ये चिल्लाए चीखें? अगर ये चिल्लाते, अगर तीन चार लोग पकड़ के उस आदमी को धर दबोचते तो हो सकता है लड़की बच जाती।
जी। जी।
मेरे हिसाब से दोनों बहुत बड़ी समस्याएं हैं। एक तो जो दिल्ली की पुलिस है, इस देश की पुलिस है, उसका डर क्रिमिनल्स में बिल्कुल नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरीके से चरमरा चुका है और लोगों को, अपराधियों को डर ही नहीं लगता।
जी। जी।
उन्हें लगता है कि किसी भी लड़की और महिला के खिलाफ कुछ भी कर दो और ये सिस्टम से वो बच के निकल जाएंगे।
हम्म। जी। बिल्कुल।
और दूसरा, समाज की ओर भी मुझे लगता है हमें देखना पड़ेगा कि किस तरीके का समाज ये बन रहा है जिनके मन में दर्द नहीं आया उस लड़की का, वो कितनी बुरी तरीके से चीख रही होगी, चिल्ला रही, वो फीलिंग ही नहीं।
हम्म। जी। स्वाति माल, मालीवाल जी, कई बार हम लोग ऐसी तस्वीरें जी, कई बार हम ऐसी तस्वीरें देखते हैं मैम, ये तो इंसानों की बस्ती थी, हम तो जानवरों के झुंड देखते हैं जहां अगर किसी जानवर पर हमला कर देता है कोई भी शिकारी तो उसको जानवर जाकर नोच खरोच डालते हैं। हम तो जानवरों से भी ज़्यादा बदतर हो गए।
मैं बिल्कुल मानती हूँ, बिल्कुल आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और लोगों ने डर के मारे या असंवेदनशीलता में उस लड़की की मदद नहीं करी। तो मैं बस ये जानना चाहती हूँ कि इस तरीके के लोगों की जिंदगी का मतलब ही क्या है? मतलब ये बस अपनी जिंदगी जीते हैं, रात में अपने घर चले जाते हैं, दिन में काम करते हैं, चलो ठीक है।
मैं मानती हूँ कि बहुत डरावना वो सीन था, लेकिन कुछ तो मदद करते, चीखते चिल्लाते, शायद उस तरीके से अगर वो चीखते या चिल्लाते तो वो आदमी डर के भाग जाता, क्योंकि इस तरीके के जो क्रिमिनल्स होते हैं वो कहीं ना कहीं तभी एक्ट करते हैं क्योंकि उन्हें ये लगता है कि उनका कुछ नहीं बिगड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और आज की स्थिति यही है ना, तो हमारे देश में एक ऐसा सख्त सिस्टम है जिसमें हर हाल में सजाएं होती हैं, तुरंत सजाएं होती हैं, सख्त सजाएं होती हैं, और ना ही जो लोग भी हैं, जो समाज भी है, वो इतना संवेदनशील है।
हम्म। जी। हम्म।
तो मुझे लगता है दोनों पहलुओं पे काम।
निर्भया के बाद मैम कानून तो बहुत सख्त हुआ, लेकिन उस तरह की पैरवी देखने को नहीं मिली। क्या मानती हैं, क्योंकि दिल्ली की ये पहली घटना नहीं, कई सारी घटनाएँ हैं जिनमें अभी तक आरोपियों को उनके अंजाम तक नहीं पहुंचाया गया। यानी कि जो मांग पीड़ितों की ओर से की जाती है, माँ बाप की ओर से कि फांसी दी जाए ऐसे दरिंदों को, वहां तक नहीं पहुंच पाते और मजे से जेल में बैठकर दाल रोटी खा रहे।
जी, मैं ये मानती हूँ कि जिस राज्य की, जिस देश की पुलिस सुधर जाए, उस देश के लोग सुधरने के पूरे चांसेस हैं।
जी। जी।
आज हमारे देश में, हमारी दिल्ली में समस्या ये हो रही है कि पुलिस का डर नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब आप देखिए, अंजलि का इतनी इतनी डराने वाली वारदात हुई, अब ये इतनी डराने वाली वारदात ना अंजलि के मैटर के बाद कोई केंद्र सरकार ने मीटिंग बुलाई, ना अब कोई केंद्र सरकार अर्जेंट मीटिंग बुला रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इससे पहले भी, चाहे वो आठ महीने की बच्ची का रेप हो, चाहे वो नब्बे साल की महिला का रेप हो, चाहे वो हर दिन जो छह केसेस रेप के रिपोर्ट हो रहे हैं दिल्ली में, चाहे वो हर दिन दो हजार से ज्यादा one eight one women helpline Delhi की आ, महिला आयोग की हेल्पलाइन पे जो कॉल्स आ रही है कंप्लेंट्स की, ये सारे जो केसेस हो रहे हैं, इनमें से किस केस के बाद केंद्र सरकार ने एक अर्जेंट बैठक बुलाई जिसमें कि दिल्ली सरकार हो, जिसमें दिल्ली पुलिस कमिश्नर हो, दिल्ली महिला आयोग हो।
हम्म। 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 हम्म।
जब तक हम मिलेंगे नहीं, समन्वय कैसे बनेगा?
हम्म।
तो ये बस इंसिडेंट्स होते हैं, बड़े डराने वाले इंसिडेंट होते हैं, उनके ऊपर कुछ थोड़ा बहुत एक्शन हो जाता है क्योंकि बहुत बड़ा प्रेशर होता है।
जी। हम्म।
उसके बाद जब मीडिया का प्रेशर हटता है, लोगों का प्रेशर हटता है, तो फिर स्थिति वैसी की वैसी ही रह जाती है।
जी। हम्म।
और जब मीडिया का प्रेशर भी चाहे हो, वो आठ महीने की बच्ची का रेप केस मीडिया ने कवर करा था, लेकिन अब उस बात को छह साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी वो लड़की कोर्ट में अपना केस लड़ रही है, अकेले लड़ रही है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
सोचो आठ महीने की लड़की सोलह साल की जब बनेगी तब भी वो केस के बारे में बात कर रही होगी, और हो सकता है तब तक वो केस लड़ रही हो।
जी।
तो ये जो स्थिति है, इसको बदलने के लिए जरूरी है केंद्र सरकार, दिल्ली सरकार मिलकर काम करे, समन्वय बनाकर काम करे। पर बड़ी दुख की बात है कि केंद्र सरकार ये मीटिंग बुलाने को तैयार नहीं है।
हम्म।
एक मीटिंग तो बुलाइए, दिल्ली के जो एलजी है, पुलिस कमिश्नर हैं, मुख्यमंत्री हैं, महिला आयोग के अध्यक्ष हैं, और देश के जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं जिसके अंडर दिल्ली पुलिस आती है, सब साथ में मिलेंगे, महीने में एक या दो बार मिलेंगे।
हम्म। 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 इस पूरे घटनाक्रम में मैम स्वाति स्वाति जी, इस पूरे घटनाक्रम में किसका फेलियर माना जाए? सिस्टम का, पुलिस का, समाज का?
मैं पूरी तरीके से
जी।
जी।
मैं इसमें लॉ एंड ऑर्डर का फेलियर हूँ, पूरी तरीके से पुलिस का फेलियर है, क्योंकि पुलिस से लोग डरते नहीं है।
हम्म। हम्म।
कोई केस बहुत बड़ा उसके ऊपर प्रेशर आ जाता है, मीडिया का केस बन जाता है, तो भाई पुलिस काम करते हुए नजर आती है।
हम्म।
बाकी जितने भी केसेस हैं, आप मुझे बताइए कि अगर वो सारे केसेस में महिलाएं संतुष्ट होती तो क्या दिल्ली महिला आयोग के पास छह साल में एक लाख से ज्यादा केसेस आते?
हम्म। आपका आयोग जी, आपका आयोग चूंकि महिलाओं के लिए काम कर रहा है, महिला आयोग की अध्यक्ष हैं आप, आपकी अध्यक्षता में किस किस तरह की दिक्कतों का सामना आप लोगों को करना पड़ता है, चूंकि राजनीति अपने स्वभाव पर होती है?
क्या दिल्ली महिला आयोग आते? जी, राजनीति होती है, राजनीति एक बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है इस देश की डेमोक्रेसी का, राजनीति होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
पर मुझे लगता है कि राजनीति वो भली है जिससे कुछ कदम निकले, कुछ एक्शन प्लान बने। तो मेरी बस यही रिक्वेस्ट है, केंद्र सरकार से रिक्वेस्ट है, क्योंकि वो ये मीटिंग बुला सकते हैं, दिल्ली सरकार तो वो मीटिंग बुला नहीं सकती।
हम्म। हम्म। हम्म।
केंद्र सरकार तुरंत एक मीटिंग बुलाए, दिल्ली सरकार के सारे सीनियर लोगों को उस मीटिंग में बिठाएं और अब महीने दर महीने काम करना शुरू करते हैं ना।
जी। हम्म। हम्म।
दिल्ली सरकार की जो जिम्मेदारी है, दिल्ली सरकार की जवाबदेही तय कीजिए, केंद्र सरकार दिल्ली पुलिस की जवाबदेही, सारी जवाबदेही जाके
हम्म। लेकिन इस पूरे मामले में स्वाति माल, मालीवाल जी, गेंद एक दूसरे के पाले में डाल दी जाती है। केंद्र की भूमिका की बात आती है तो राज्य सरकार के खेमे में डाल दी जाती है बॉल, जब राज्य की जिम्मेदारी आती है तो केंद्र के ऊपर उछाल दी जाती है। यही तो हो रहा है, न्याय कहाँ मिल रहा है किसी को?
तो इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि मीटिंग कर लेते हैं ना, अगर मिलेंगे साथ में मिलके बात करेंगे।
जी। हम्म।
जब दिल्ली महिला आयोग बताएगा ये सब बड़े लोगों को कि हर दिन दिल्ली में छह से ज्यादा रेप रिपोर्ट हो रहे हैं, ये वो लड़कियां हैं जो रिपोर्ट करने पुलिस स्टेशन तक पहुंच पाती हैं।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसी तो कई लड़कियां हैं जिनके साथ केस होता है और उसके बाद वो बोल भी नहीं पाती, वो बा, बात ही नहीं रख पाती, क्योंकि उन्हें डर लगता है कि समाज भी उन्हीं को पूछेगा, पुलिस भी उन्हीं से सवाल पूछेगी और सारे महकमे उन्हीं से सवाल पूछेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं बस इतना अप्रोच आपके चैनल के माध्यम से भी मैं यही बात बोलना चाहती हूँ, एक मीटिंग कर लेते हैं, केंद्र सरकार तुरंत ये मीटिंग बुलाए, क्योंकि 16 साल की लड़की थी, बहुत बुरी तरीके से उसको मारा गया और कितनी लड़की मारी जाएंगी देश में, तब जाके सरकारें जागी।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। मैं एक एंगल और समझना चाहता हूं कि इसमें यह भी माना जा रहा है कि भाई कुछ लोग ऐसे हैं जो जिहादी मानसिकता के लोग हैं, जिनके मत दिलो दिमाग में हैवान का वास है, ये लोग नहीं देखते कि कौन क्या, और सिर्फ और सिर्फ धर्म बदलकर ये लोग ऐसी बच्चियों को टारगेट करते हैं। उस विषय में आप लोग किस तरह से पहल कर रहे हैं, आपका आयोग किस तरह से पहल कर रहा है मैम?
इन्वेस्टिगेशन जारी है इस केस में, वो एंगल भी इन्वेस्टिगेट करा जा रहा है दिल्ली पुलिस के द्वारा, और जो भी एक्शन बनता है वो बिल्कुल बनना चाहिए।
हम्म।
और ये तो बिल्कुल ओपन एंड शट केस है, इस केस में इस आदमी को फांसी की सजा होनी चाहिए।
जी। आपका आयोग इसीलिए पहल करेगा मैम आगे?
जी, मैंने नोटिस इशू करा है और दिल्ली पुलिस को नोटिस इशू करा गया है और मैं दोनों चीजें चाहती हूँ।
जी। हम्म।
एक तो ये कि इस आदमी को फांसी की सजा हो, दूसरी चीज मैं ये चाहती हूँ कि दिल्ली पुलिस के पास अगर कोई कंप्लेंट आई थी इस लड़की की या इस लड़की के परिवार की पहले की कोई स्टॉकिंग की कंप्लेंट या किसी हैरेसमेंट की कंप्लेंट, तो दिल्ली पुलिस ने उसके ऊपर क्या एक्शन करा, मैं ये सब इसके ऊपर हम लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी। चलिए मैम, इसका जवाब आपको जल्द से जल्द मिले। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़ी, आपने अपनी बात रखी।